Hello everyone very good afternoon to all मैं हूँ आप सभी का दोस्त सूरज। कैसे हैं आप सभी? और बड़े दिनों के बाद आप सभी के लिए वीडियो ला रहा हूँ और बड़ी निराशा यहाँ पर हाथ लगी हमें ICC women's T twenty world cup में। तो इसी के ऊपर हम आज चर्चा करेंगे क्योंकि सैडनेस इतनी थी दोस्तों कि वीडियो हम आप सभी के लिए नहीं ले पाए। बहुत ही ज़्यादा डिसअपॉइंटिंग मोमेंट हम सभी के लाइफ में था। और क्या कहेंगे हम उसे? मुझे खुद नहीं समझ में आ रहा है क्योंकि उस वक्त मेरे आँखों में भी खुद आँसू थे जब India ने मैच लॉस किया था केवल पाँच रनों से। खैर, वो एक अलग की बात थी। वीडियो आप सभी के लिए रेगुलर अभी आते रहेंगे विमेंस प्रीमियर लीग के related but before that I am going to introduce my co expert mister Khem Singh. Welcome first of all.
Uh, Very welcome and sorry for being late. Uh, Sorry for being late because हम लोग लेट से आए, काफ़ी देरी से आए। Really we were in really tears when India lost that match. Really बहुत ही disappointed moment that was. So अभी गम <laughs> क्या कहें, बहुत मतलब अब हर गम को जो है वो थोड़ा सा समय तो लगता है सूरज जी।
बिल्कुल।
आ, ता, मतलब वो थोड़ा सा भरने में तो वही सब हुआ। तो खैर sports club के सभी व्यूअर्स का स्वागत है, अभिनंदन है। सूरज जी बिल्कुल।
बिल्कुल बिल्कुल। तो साथियों मैं बताना चाहूँगा आप सभी को पहले सेमीफाइनल के बारे में अभी हम बात कर लेते हैं क्विकली। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बनाम मुकाबला था। टॉस जीता कप्तान मेग लैनिंग ने और पहले बल्लेबाजी का फैसला किया, रन्स बोर्ड पर लगाने का फैसला किया और पिच ऐसी थी कि स्कोर रन जो है वो स्कोर चेस किया जा सकता था जिस तरह से हमारी बल्लेबाजी हो रही थी। बट खेम सिंह जी, मैं बात यहाँ आपसे पूछना चाहूँगा, जिस तरह से हमारी शुरुआत रही गेंदबाजी में, बहुत अच्छी शुरुआत रही। पावले में हमने सिक्स ओवर में लगभग फोर्टी वन रन हमने दिया। हाँ, हालाँकि जो पावर प्ले का लास्ट ओवर था उसमें दो बाउंड्रीज कंसीड की गई है, बट फिर भी ओवरऑल बहुत अच्छा पावर प्ले था हमारा।
बेशक आप तीन विकेट्स आपको तीन विकेट्स आप ले चुके थे।
जी जी नहीं, हमारे हमारे तीन विकेट्स गए थे, उनके विकेट्स एक भी नहीं गए थे।
जी जी जी।
यस। हम्म
जी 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 उनका विकेट जो है वो नहीं गया था और वही एक और वो अच्छी बैटिंग करने में कामयाब रहे थे बिल्कुल।
हम्म हम्म
तो आ, मुझे ये लगा कि देखिए जो बैटिंग भारत ने आ, मतलब जो पावर प्ले ठीक था मतलब हमने उनको अच्छा रोकने में कामयाब रहे थे हम लोग।
रहे थे। हम्म
हाँ लेकिन ये सूरज जी एक विकेट यहाँ अगर होता एक या दो विकेट तो शायद ऑस्ट्रेलिया में भी in bit of trouble पहले से ही ट्रबल में आ जाता।
trouble, yes यस। हम्म
तो ये ऑस्ट्रेलिया का रहा। <clears throat> वो लोग विकेट बिना विकेट गवाए उन्होंने पावर प्ले तो अच्छे से संभाल लिया था।
बिल्कुल। और एक बहुत अच्छा मैच रहा आ, मतलब अब अगर हम सात से लेकर पंद्रह तक ओवर तक की बात करें तो हमारा परफॉर्मेंस वहाँ भी बहुत अच्छा था। हम बिल्कुल भी नहीं डगमगाए थे। हालाँकि आखिरी पाँच ओवर में थोड़े से रन हमने कंसीड किए। कुछ ओवर्स हमारे आ, हमने ऐसे किए जिसमें काफ़ी रन हमने लुटाए। खास करके मुझे रेणुका सिंह ठाकुर का वो आखिरी ओवर याद आता है।
आखिरी ओवर 18 रन उसमें बहुत
हाँ जिसमें 18 रन कंसीड किए। पहले बॉल पे सिक्स दूसरी बॉल पे फोर उसके बाद यहाँ पे डॉट गेंद फिर सिंगल्स और ऐसे कुछ करके आखिरी बॉल्स पे भी हाँ आखिरी सेकेंड लास्ट बॉल पे एक सिंगल्स और आखिरी बॉल पे फुल टॉस पे एक और छक्का वहाँ पे लगाया था।
एक और छक्का लगा था बिल्कुल।
तो
तो वो वही है भारत जो रन दिए हैं सूरज जी भारत ने उसमें आ, कुछ एक फील्डिंग्स भी कुछ ग्राउंड फील्डिंग हमारी मजबूत नहीं रही उस समय पे।
नहीं थी बिल्कुल।
हमारा जो मयार था वो थोड़ा कम पड़ गया ग्राउंड फील्डिंग में।
बिल्कुल बिल्कुल शेफाली मुझे याद है शेफाली वर्मा ने वर्मा ने लॉन्ग ऑन पर एक कैच छोड़ा। उसके बाद हरमनप्रीत के पास से कुछ गेंदे गए। हालाँकि हरमनप्रीत को फीवर था उसके बावजूद भी वो खेली। ऐसी बात भी नहीं कि वो खेल नहीं सकती थी। खुद प्रेस कॉन्फ्रेंस में हरमनप्रीत ने कहा था कि मतलब आ, मुझे बुखार था पर इतना भी नहीं था कि मैं खेल नहीं सकती थी। आ, मैं पूरी तरह से खेलने में खेलने के लिए कंफर्टेबल थी। आगे बातें इसके बारे में हम करेंगे ज़रूर। बट कुछ काफ़ी ज़्यादा मिसफील्ड हुई और जब मेग लैनिंग यहाँ पे एक रन पर थी तो ऋचा घोष ने भी उनका कैच टपकाया। अगर मेग लैनिंग एक रन पर आउट हो जाती जिस तरह से उन्होंने फोर्टी नाइन रन बनाए और रिज़ल्ट शायद कुछ और भी हो सकता था।
कुछ और हो सकता था बेशक।
और मिसफील्ड में भारत ने काफ़ी ज़्यादा रन यहाँ पे लुटाए बीस जी बीस रन बीस से बाईस रन यहाँ पे भारत ने मिसफील्ड के द्वारा दिए हैं।
बहुत ज्यादा सूरज जी।
और उसी का ये नतीजा है कि भारत आज हार के कगार पर पहुँचा है।
तो आप ये हाँ बिल, बिल्कुल बिल्कुल। ये बहुत आ, क्या कहूँ कि मिस फील्डिंग इतनी रही। यहाँ पे देखो सूरज ये होता है कि जो जो टी ट्वेंटी का गेम है तो इस पे फील्डिंग आपको बहुत तेज चाहिए। यहाँ आपको पर रन के लिए हर रन के लिए आपको संघर्ष करना पड़ेगा।
बिल्कुल।
यहाँ तो हाँ यहाँ यहाँ हर रन के लिए आपको संघर्ष करना पड़ेगा सूरज जी।
हम्म।
तो यही भारत जो है वो फील्डिंग में रन नहीं बचा पाया। रन इतने दे दिए कि बीस बाईस रन वो काफी हो गए मतलब उनके लिए।
बिल्कुल। वो वो देखिए वो कहते हैं ना खीम सिंह जी कि एक बैटर्स हमें मतलब काफ़ी रन्स वो दिला सकता है अपने बैट से अगर वो चला तो ठीक है।
आ, मैं ऊपर ऊपर
एक बॉलर्स उसकी भी आ, मतलब यही सेम चीज़ होती है अगर वो चला तो ठीक है वो विकेटें दिला सकता है अगर नहीं चला तो क्या। लेकिन एक फील्डर की एक फील्डर अच्छा फील्डर अगर होता है टीम में एक या दो फील्डर्स तो वो रन्स बचाते हैं और वही रन्स हमें आगे आ, मतलब रनों का जो फासला होता है जीत के दरमियान का वो काफ़ी कम हो जाता है।
जी बेशक वही आपने बात की मतलब वही है हमें जैसे तैसे मतलब कम से कम हमें अपनी फील्डिंग तो अच्छी रखनी चाहिए था सूरज जी, क्योंकि वहीं आपने देखा, चलो आगे उसकी बात होगी, चलिए आइए अब बात बहुत होगी उसके बारे में।
हम्म।
आ, उन्होंने टारगेट दिया था भारत को एक सौ
एक सौ वन सेवेंटी थ्री रन का टारगेट दिया था वन सेवेंटी टू बनाए थे।
वन सेवेंटी थ्री रन का टारगेट दिया था।
एशली गार्डनर एक क्विक मतलब आकर पंद्रह गेंदों में उनतीस रन यहाँ पे बनाए थे।
जी और
मैन ऑफ़ the हाँ वुमेन ऑफ़ द प्लेयर वो रही थी उस मैच में।
जी जी जी।
और क्विकली अगर हम भारत की बल्लेबाजी की अगर बात करें तो एक्स्ट्रा बैटर भारत ने खिलाया था, यास्तिका भाटिया भी टीम में आई थी। अनफॉर्चुनेटली पूजा वस्त्रकार नहीं थी रूल्ड आउट हुई थी यहाँ पे।
जी।
और हरलीन देओल भी नहीं थी। और कुछ अच्छे चेंजेस भारत ने किए थे। स्नेहा राणा को भी टीम में यहाँ पे जगह मिली थी। और राधा यादव भी यहाँ पे टीम में वापस आई थी। कुछ ऐसे बदलाव ज़रूर थे। भारत ने शुरुआती के छह ओवर में 59 रन बनाए। पावर प्ले ओवरऑल बहुत अच्छा रहा। तीन विकेटें हालाँकि ज़रूर गई। शेफाली वर्मा का अनफॉर्चुनेटली वो ऐसा डिसमिसल था अंपायर्स कॉल पर मेगन शूट जो है दो गेंदे उन्होंने बाहर डाले। उनको पता है कि तीसरी गेंद यहाँ पे अंदर आने वाली है, तो उनको पहले से इस गेंद के लिए तैयार रहना चाहिए था। वो होमवर्क उन्होंने किया नहीं और इसी का नतीजा है, बेशक वो अंपायर्स कॉल रही लेकिन फिर भी वो आउट हो गई।
आ, आपने जो अंपायर कॉल्स पे प्रश्न उठाया तो बिल्कुल सही था, लेकिन सूरज जी आ, वो उनको तैयार ज़रूर रहना चाहिए था, लेकिन वही है कि ये अंपायर्स कॉल, खैर इस पे हम जाना नहीं चाहेंगे, लेकिन ये काफ़ी बहुत जगह चर्चा का विषय बनता है हर मैचेस में, बहुत जगह ये चीज़ें क्रिएट करता है, तो खैर इस पे इस पे हम जाना नहीं चाहेंगे।
हम्म।
खैर ये किसी के साथ भी हो सकता था।
और सबसे बड़ी बात भी है ना, यास्तिका भाटिया मुझे बड़ा डिसअपॉइंट है, वो इतनी अच्छी बैटर्स है, वो अगर रहती एक दो ओवर। स्मृति मंधाना भी यहाँ पे एशली गार्डनर के सामने यहाँ पे आउट हो गई। चार बार यहाँ पे एशली गार्डनर ने स्मृति मंधाना का आउट किया है अब तक अगर देखा जाए तो।
जी जी जी।
और शेफ यास्तिका भाटिया, ऑस्ट्रेलिया ने उनको रन आउट नहीं किया, वो खुद रन आउट हो गई।
बिल्कुल बिल्कुल।
क्योंकि हाँ इतना
वो बिल्कुल ऐसा क्या वहाँ रन था ही नहीं सूरज जी, वहाँ बिल्कुल रन था नहीं और वो दौड़ गई।
बिल्कुल नहीं था,
और बड़ी बात ये हुआ कि जब वो दौड़ी तो खैर उन्हें आउट होना ही था, लेकिन वो अपनी ही बेवकूफ़ी टाइप उसे मैं कहूँगा, वो एक अपनी ही बेवकूफ़ी टाइप थी उनकी, जिस हिसाब से वो रन आउट हुई है। लेकिन भारत ने 59 रन्स बनाए बैटिंग पावर प्ले में, बहुत अच्छा स्कोर मैं कहूँगा।
बिल्कुल।
भारत देखे मैच को कभी आपको लगा ही नहीं सूरज जी, मुझे तो भारत लगाने के मैच में है नहीं, भारत ने ये बहुत अच्छा खेला है, नो डाउट अबाउट it.
बिल्कुल, मुझे याद है अड़तीस पे तीन जाने के बाद जिस तरह से जिमिमा रोड्रिग्स और हरमनप्रीत कौर ने पार्टनरशिप बिल्ड की थी, लाजवाब पार्टनरशिप थी 10 ओवर में 93 रन मतलब हमने हर बार चेस में ये देखा था कि ऑस्ट्रेलिया काफ़ी मतलब भारत काफ़ी आगे है ऑस्ट्रेलिया से।
Bharat ने
अगर ऑस्ट्रेलिया का औसत रहता था साढ़े आठ सॉरी आठ का तो भारत का साढ़े आठ रहता था। अगर भारत का रहता था साढ़े नौ का तो ऑस्ट्रेलिया का केवल नौ का औसत रहता था।
बिल्कुल।
तो इतना इतना डिफरेंट था, इतना डिफरेंट।
एक समय जी जी, एक समय तीस गेंदों में उनतालीस रन चाहिए थे सूरज जी।
बिल्कुल।
तो खैर आपको ये बता दें कि जैसे अच्छी बैटिंग भारत ने की ही की, लेकिन वही है कि सब थोड़ा सा गलत हुआ शेफाली के साथ अंपायर्स कॉल के चलते, लेकिन फिर यस्त्रा भाटिया यस्तिका भाटिया भी अपना विकेट गंवा बैठी, स्मृति मंधाना भी अपना विकेट गंवा बैठी, और फिर एक पार्टनरशिप हुई जमाइमा रोड्रिग्स और हरमन प्रीत कौर के बीच।
यास्तिका भाटिया यस। हम्म। प्रीत कौर यस।
और हरमनप्रीत कौर ने आज एक मतलब सूरज जी वो चल नहीं रही थी, लेकिन उस समय वो एक अच्छी पारी खेल रही थी, इन फिनोमिनल टच में नज़र आ रही थी।
बिल्कुल, ये वो बड़े मैच की बड़ी मैच की बड़ी प्लेयर है खीम सिंह जी। मुझे याद है ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट एक semi final में 2017 के 171 रन बनाए थे।
2017 हाँ हाँ क्या बेहतरीन, अकेले मुझे भी वो मैच याद आता है बिल्कुल।
अकेले अकेली बैटर्स वो थे वो जो किला लड़ाई थी लड़ा रही थी भारत के लिए।
जी, और उन्होंने भारत को विजय, भारत का विजय ध्वज जो है वो फाइनल तक पहुँचाया था सूरज जी 2017 के जो विश्व कप था।
बिल्कुल।
तो एक अच्छी पार्टनरशिप हुई थी उनसठ रन की शायद सूरज जी।
यस 59 रन की वो पार्टनरशिप थी।
जी, एक अच्छी पार्टनरशिप दोनों बैट्समैन के दरमियान हुई, लेकिन फिर एक मोड़ आया जब जमाइमा
जेमिमा रोड्रिग्स आउट हुए तिरानवे रन पे उनका विकेट गिरा।
जी।
आ, मैं आप सभी को बताना चाहूँगा यहाँ पे जब तिरानवे रन पे रोड्रिग्स का विकेट गिरा मतलब वो डिसमिसल ऐसा था मतलब ऑफस्टॉम के बाहर गेंद थी वो वाइट अगर जेमी उस गेंद को छोड़ देती तो वाइट थी उसके पहले गेंद पर उसने बाउंड्री लगाई थी लेकिन उसके बाद उसने ये सोचा कि शायद मतलब मैं इस गेंद को विकेट कीपर से विकेट कीपर के ऊपर से उठाकर हाँ बाउंड्री कंसीड करूँ बट वो एज लगा और कैच सीधा एलिसा हिली के हाथ में गया।
सर के ऊपर से उछालना चाहते रही गेंद को एलिसा हेली के हाथ में। तो वही है वो जमैमा रोड्रिग्स फिर आउट हुई और फिर सूरज जी क्या कहें, फिर एक पार्टनरशिप ज़रूर पनपी थी हरमनप्रीत कौर और ऋचा घोष के बीच, लेकिन फिर वो दुर्भाग्यपूर्ण रन आउट सूरज जी, उसे कौन भूल सकता है।
हरमनप्रीत और ऋचा घोष। हाँ बिल्कुल उसे कोई नहीं भूलना चाहेगा वो इतना मतलब भूल भूल कर भी ना भूल पाएगा उस आ,
मैं तो अगर अगर मेरे जीवन में होता तो मैं उस जी अगर अप्रिय अप्रिय मैं अगर मेरे जीवन में ये होता कि मैं अपने अप्रिय क्षणों को निकालूं तो इस क्षण को ज़रूर अपने जीवन से निकालता सूरज जी। ये वाकई में
बिल्कुल बिल्कुल ये चाह कर भी ये ये हार इतनी ज़्यादा चुभेगी हम सबको। वो हरमनप्रीत कौर, कौर का ऐसा डिसमिसल था पहला रन उन्होंने लिया दूसरा रन बड़े आराम से वो ले रही थी और बैट जो है था वो उन, मिट्टी में काफ़ी फंस गया था और उस वजह से हाँ उस वजह और उसके बाद एलिसा हेली ने क्विकली उनके बेल्स उड़ा दिए बस उसी के साथ कप्तान हरमनप्रीत कौर पवेलियन के रास्ता नाप लिया।
बिल्कुल जमी पे फंस गया बैट, बिल्कुल जमी पे। जी, पवेलियन का रास्ता नाप लिया। अब दारमदार था आ, आ, ऋचा घोष के ऊपर, लेकिन फिर दीप्ति शर्मा के ऊपर, लेकिन ऋचा घोष भी इतना अच्छा उन्होंने परफॉर्मेंस किया है कि सूरज जी उन पे तो दोष लगाना मैं कहूँगा
और दीप्ति शर्मा। बिल्कुल बिल्कुल उन उनको दोष दिया ही दिया ही नहीं जा सकता। सत्रह गेंदों में चौदह बेशक उन्होंने बनाए हैं बट ओवरऑल पूरे टूर्नामेंट में उन्होंने बहुत अच्छा किया था।
और और उन्हें उस बॉल को खेलना ही था, उस बॉल को उन्हें खेलना ही था सूरज जी। उनकी ये कंपल्शन ही थी कि उस मतलब अब उन्हें स्ट्रोक्स के लिए जाना ही होगा और वो गई भी, लेकिन फिर उनको लॉन्ग डिस्टेंस मिल ना सका और वो भी धर ले गई, कैच उनका पकड़ लिया गया।
हम्म। बिल्कुल।
तो फिर दीप्ति शर्मा
ताहिला मेघरा मतलब वो कैच उन्होंने ऐसा पकड़ा, वो पच्चीस मीटर पीछे दौड़ी, लेफ़्ट साइड में उन्होंने डाइव लगाई और एक बहुत अच्छा कैच उन्होंने पकड़ा और मतलब वो गेंद जो थी वो काफ़ी ऊँची गई, लेकिन उसे दूरी उतनी नहीं मिली, डिस्टेंस वो मिला नहीं जो डिस्टेंस वहाँ मिलना चाहिए था।
बहुत ऊँची गई थी। जी, और फिर वो आउट हुई और फिर तो आप जानते ही हैं फिर बचा ही क्या था, लेकिन फिर भी कोशिश की थी।
हाँ मैं मुझे अभी याद है तीस में उनतालीस चाहिए थे, फिर उसके बाद उस ओवर में केवल एक रन आया, आखिरी बॉल पर ऋचा घोष आउट हुई, चार में अड़तीस, उसके बाद आई स्नेहल राणा और दीप्ति शर्मा। जब दीप्ति शर्मा आई थी मुझे याद है पहली गेंद ऐसी थी उनको जोरदार लगी लगी थी वो गेंद और काफी दर्द में थी, उसके वजह से भी थोड़ा सा आ, मतलब यहाँ पे एडवांटेज ऑस्ट्रेलिया को।
डिस्ट्रैक्ट हुई है वो, बिल्कुल।
जब मुझे अभी भी याद है हर हरमनप्रीत और जेमी की पार्टनरशिप हो रही थी, गिव अप कर दिया ऑस्ट्रेलिया ने। ऑस्ट्रेलिया की जो बॉडी लैंग्वेज है वो साफ झलक रही थी कि अब तो बस मैच अपने हाथ से गया। बट उसके बाद मेग लैनिंग की रणनीति हमेशा से ये रही है इस पूरे टूर्नामेंट में, वो हमेशा मौके का इंतजार करती है, कोई एक हाँ कोई एक मौका ऐसा आएगा, हाँ।
बिल्कुल। इंतज़ार करते कि वो खुद गलतियाँ करे, विपक्षी टीम खुद गलतियाँ करे, बिल्कुल। वो आया और वो आया और ऐसा है कि सूरज जी फिर ऑस्ट्रेलिया को
बिल्कुल, और उस मौके को उन्होंने भुनाया। उसके बाद सत्रहवें ओवर में जो जस जोनासन का था उसमें केवल सात रन आए, तीन तीन में इकतीस चाहिए थे।
सात रन आए।
और यहाँ पे स्नेहल राणा और दीप्ति, स्नेहल राणा ने वहाँ पे एक अच्छा चौका लगा। उसके बाद दो, दो में बीस चाहिए थे, तब भी हमारे हाथ में मैच था हम कह सकते हैं, जब क्योंकि स्नेहल राणा और दीप्ति यहाँ पे जब स्ट्राइक पे थी तो दोनों हिट लगा सकती थी। बट मुझे एक बात मैं अभी भी हैरान हूँ, जब सेकेंड लास्ट ओवर था उसमें सिर्फ चार रन आए और आखिरी ओवर में सोलह रन बचे थे और एक बहुमूल्य विकेट स्नेहल राणा का भी वहाँ पे गया। एक बात मुझे सच में ये समझ में, जब सेकेंड लास्ट बॉल थी उसमें बिल्कुल रन था, दीप्ति शर्मा बिल्कुल भी नहीं दौड़ी।
अ, मुझे लगता है सूरज जी अ, उसके पीछे शायद उनकी अभी अ, जो मंशा रही होगी वो यही कि एक बड़े स्ट्रोक्स के लिए जाना जाए, लेकिन वो शायद ज़्यादा स्ट्राइक रखना चाहती थी अपने पास, कुछ तो चाहती थी वो, जिस वजह से वो रन ना ले सकी। और वहाँ रन थे और वही
बिल्कुल, और उसके अगले ही गेंद पर हाँ उसके अगले ही गेंद पर यहाँ पे बोल्ड हो गई स्नेह राणा, वो बड़ी शॉट के लिए गई थी।
जी जी जी। तो
और आखिरी, यस, और आखिरी ओवर में सोलह रन बचे थे। आखिरी ओवर का रोमांच ऐसा था, पहले दो गेंदों पे दो डबल्स आए थे, तीसरी गेंद पे सिंगल्स आया, उसके बाद यहाँ पे राधा यादव का भी विकेट पहली गेंद पर उन्होंने उठा दिया था गेंद को, लेकिन वो भी आउट हुई। लेकिन उसके बाद दो गेंदों में नौ रन की ज़रूरत थी, दस रन की दो गेंदों में, दस नहीं, हाँ दो गेंदों में ग्यारह रन की ज़रूरत थी। लेकिन आ, उसके बाद यहाँ पे एक रन मेरे ख्याल से शिखा पांडे ने आ, लिया। एक गेंद में दस रन की ज़रूरत थी, लेकिन उसके बाद बाउंड्री दीप्ति शर्मा ने आखिरी बॉल पर लगाई, लेकिन उस बाउंड्री का कोई मतलब वो बाउंड्री कोई काम नहीं है भारत के लिए, और भारत ने यह मैच 167 रन बनाकर निर्धारित 20 ओवर में आठ विकेटें उन्होंने गंवाई और पाँच रनों से यह मुकाबला हम हमने गंवा दिया।
अ, जी मैं यही कहता हूँ कि ऑस्ट्रेलिया क्या कहे मतलब ऑस्ट्रेलिया सूरज जी एक ऐसी टीम खैर इस पे आगे फाइनल इनका अभी अ, उस पे भी बोलना बाकी है लेकिन ऑस्ट्रेलिया बहुत अच्छा खेला उस मैच में और जीत फिर यही होता है आपने छोटे छोटे मोमेंट्स पे क्लिंच किया भारतीय टीम ने वो वही रन्स देखो आपको कितने मतलब महँगे पड़ गए।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
जहाँ उन्होंने कैसे आप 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 यकीन नहीं करोगे उनके बॉलर उनके जो फील्डर्स हैं वो इतने उन्होंने बहुत से चौके बचाए हैं सूरज जी बहुत से चौके बचाए हैं।
बिल्कुल। और काफी काफी चौके बचाए, यस।
तो वो उनको एडवांटेज मिला बाद में जिसका उन्हें जीत के रूप में रिज़ल्ट मिला सूरज जी।
बिल्कुल, और दूसरे अभी बढ़ते दूसरे सेमीफाइनल की तरफ, इतना बढ़िया मतलब सेकंड सेमीफाइनल हुआ था, दक्षिण अफ्रीका बनाम इंग्लैंड, एक ऐसा मैच वहाँ पे आ, हम ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि इंग्लैंड इस मैच को जीतेगा, लेकिन बहुत अच्छा पलटवार रहा यहाँ पे साउथ अफ्रीका की टीम का। कप्तान सुने लुइस ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया, शुरुआत बहुत अच्छी दिलाई।
गेंदबाजी बिल्कुल
96 रन की ओपनिंग पार्टनरशिप यहाँ पे ताजमिन ब्रिट्स और लॉरा वॉलवार्ट के बीच, लेकिन लॉरा वॉलवार्ट यहाँ पे 44 पे 53 रन बनाकर आउट हुई।
जी वो बहुत अच्छा खेल रही थी क्योंकि 96 रन्स की एक अगर आपको सलामी जोड़ी मतलब सलामी पार्टनरशिप मिल जाए तो फिर सूरज जी आपको चाहिए क्या?
हम्म।
चेज करते आ, मतलब आ, जब आपको ऐसी पार्टनरशिप मिल जाए फ़र्स्ट विकेट के लिए 96 की तो मतलब आगे की राह तो आपके लिए ऐसे यूँ ही मतलब आसान बोलते हैं ना कि आ, आ, क्या कहते हैं कि big begun is half done कुछ इस तरह से कहा जाता है मतलब आ, जी।
हम्म। राइट।
Well begun is half done ऐसे करके।
हम्म।
तो मतलब वही हुआ कि मतलब अगर आप अच्छा शुरुआत करोगे तो आधा काम आपका पहले ही जो है वो अच्छा हो जाता है। तो वो अच्छी शुरुआत थी उनकी 96 रन की।
हम्म। बिल्कुल। बस थोड़ा सा आपको पीछे ले जाना चाहूँगा। एक मेरा सवाल ये है ओवरऑल पूरे टूर्नामेंट में आ, मतलब जेमी नहीं चल पाई पहला अगर मैच छोड़ दिया जाए लेकिन फ़र्स्ट मैच में सॉरी लास्ट मैच में जिस तरह से जेमी ने फील्डिंग की मुझे नहीं लगता कि जेमी के अलावा किसी और ने भी अच्छी फील्डिंग भारत की तरफ़ से की है। बाउंड्री पे काफ़ी सारे रन जेमी ने बचाए। उनकी तरफ़ से एक भी मिसफील्ड हमने फाइनल में नहीं देखी है। उन्होंने बैटिंग में हो चाहे बल्लेबाजी में हो सॉरी बैटिंग में हो चाहे फील्डिंग में हो पूरी जान लगा दी। एक भी बॉल उनकी तरफ़ से नहीं छूटा है ऐसा कि फंबल हुआ हो। और हमेशा ऐसा और एक और चीज़ मुझे नज़र आई आ, आ, उनकी ऑस्ट्रेलिया की बैटिंग में कि वो हमेशा शेफाली वर्मा या जेमी की तरफ़ ही बॉल मारते थे। जब भी जेमी की तरफ़ वो बॉल जाता था वो बॉल को उनके रिडार से बाहर जाने नहीं देती थी। क्या कहेंगे उनकी फील्डिंग के बारे में?
Actually it was very phenomenal बहुत अच्छी फील्डिंग उन्होंने की आउट क्लास फील्डिंग उनकी थी
हम्म। बिल्कुल हम्म।
रोड्रिग्स की। ये है कि बट सूरज जी उसमें आपको अगर चाहिए मेहनत तो वो पूरे ग्यारह खिलाड़ी को चाहिए एक खिलाड़ी कुछ नहीं कर सकता।
बिल्कुल। और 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 मैं मैं बड़ा फक्र महसूस करता हूँ उस पर कि मतलब वो मेरी फेवरेट प्लेयर है बड़ी मैं बड़ा पसंद करता हूँ उनको और I am a biggest fan of her और उनकी ऐसी फील्डिंग देखकर तो इतना अच्छा लगा मुझे।
But she has done brilliantly well
और खैर अभी हम अपनी बात पर आते हैं। नाइन्टी सिक्स रन की फ़र्स्ट पार्टनरशिप थी लेकिन उसके बाद वहाँ पे कुछ अच्छी अच्छी पार्टनरशिप नहीं मिली बट ओवरऑल उन्होंने 156 रन नहीं 155 बनाए शायद यस
six जी जी 156 का टारगेट उन्होंने दिया था।
था यस 156 का टारगेट था और ताजमिन ब्रिट्स ने 55 में 68 रन बनाए।
जी।
यस और उन दोनों की पारी के बदौलत यहाँ पे 156 का टारगेट दिया इंग्लैंड को।
जी लेकिन मुझे लग नहीं रहा था कि ये टारगेट इनफ होगा।
हाँ।
<laughs> मतलब मुझे लगता है कि इंग्लैंड इसको अच्छे से चे, चेस कर लेगा क्योंकि इंग्लैंड ने कि बहुत अच्छा किया।
बिल्कुल और शुरुआत भी बहुत अच्छी तरह से हुई थी। 9.1 ओवर में 81 रन थे इंग्लैंड के और केवल दो विकेटें उनकी गिरी थी। रन रेट बहुत अच्छा था इंग्लैंड का लगभग नौ का।
बहुत बढ़िया था सर। लेकिन क्या वो शानदार बॉलिंग दक्षिण अफ्रीका की और रिस्ट्रिक्ट किया।
सभी ने सभी ने बहुत बॉलिंग की नहीं केवल फील्डिंग भी बहुत अच्छा यहाँ पे आ, किया है।
आउट क्लास थी बिल्कुल।
बस कुछ रन यहाँ पे मिसफील्ड से आए हैं लेकिन उतने नहीं दिए जितने रन यहाँ पे भारत ने दिए थे। भारत को थोड़ी बहुत सीख लेनी चाहिए मेरे ख्याल से दक्षिण अफ्रीका की फील्डिंग से। जिस तरह से आखिरी यहाँ पे आ, मतलब फील्डिंग जिस तरह से उन्होंने रन्स बचाए हैं, चाहे वो मरीजम ने कैप हो, नदीन दे क्लर्क हो, उन्होंने बहुत अच्छी गेंदबाजी भी की।
बिल्कुल।
और मुझे याद है शब हाँ शबनम इस्माइल को हम नहीं भूल सकते, बहुत अच्छी बॉलर है वो। उन्होंने भी बहुत अच्छी बॉलिंग की। और शबनम इस्माइल का वो ओवर जिसमें दो विकेटें यहाँ पे एक ही ओवर में ली थी और उसी मैच उसी यहाँ पे आ, मतलब विकेटों ने यहाँ पे आ, मैच का फैसला जो है वो दक्षिण अफ्रीका की तरफ़ कर दिया और नदीन क्लर्क ने भी बहुत अच्छी गेंदबाजी की।
जी, वाकई में यही हुआ। मुझे मतलब अच्छा लगा जिस हिसाब से दक्षिण अफ्रीका ने क्योंकि आप खुद सोचे 9.1 ओवर में जब 81 रन हो जाते हैं टू विकेट्स के नुकसान पे तो आप 156 रन्स को क्या सर मतलब 156 कुछ भी नहीं है आपके लिए।
हम्म। हम्म। आसानी से यस। हम्म।
लेकिन what a comeback from their side fielding bowling
yes Nat Sciver Brunt एक तरह से लगी हुई थी बट अंत में वो भी बोल्ड हुए।
और इंग्लैंड जैसी टीम को, दक्षिण अफ्रीका एक ऐसी टीम रही है सर जो इनके, जिन्होंने इस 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 टूर्नामेंट में काफ़ी अप्स एंड डाउन्स देखे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। शुरुआत में उनको हार मिली थी श्रीलंका के सामने जैसे कि हमने आपको बताया था।
एक समय तो वो, जी, एक समय तो वो बिल्कुल लग नहीं रहा था कि वो लोग शायद पहुँचेंगे, सेमीफाइनल में भी पहुँचेंगे, लेकिन what a comeback from their side.
हम्म। और छह रन से यहाँ पे उन्होंने मैच जीता।
जी तो ये सेमीफाइनल्स दोनों ही बड़े क्लोज रहे हैं सूरज जी, बहुत ही अच्छे रहे हैं।
बिल्कुल बहुत क्लोज यहाँ पे रहे हैं।
तो
और काफ़ी उम्मीदें लगी थी साउथ अफ्रीका से। अब फाइनल की ज़रा बात कर ले काफ़ी उम्मीदें लगी थी आ, साउथ अफ्रीका की।
जी।
अभी हमारे टीम चोकर्स नहीं है। हमेशा ऐसा होता था कि साउथ अफ्रीका की जो टीम है वो सेमीफाइनल से ही बाहर हो जाती थी। चाहे वो आ, मतलब वुमेन्स की टीम तो मैं फ़र्स्ट टाइम देख रहा हूँ सेमीफाइनल पहुँची बट मेन की टीम इसके पहले यहाँ पे थी। तो हाँ वुमेन्स की टीम इसके पहले थी।
जी।
तो पहली बार वो सेमीफाइनल पे पहुँची है और उन्होंने फाइनल का मतलब फाइनल में प्रवेश किया और हालाँकि जीत नहीं सकी ऑस्ट्रेलिया जैसी टीम के लिए बट फिर भी वो डिजर्व करते थे इस जीत के लिए।
बिल्कुल हर वहाँ हर एक खिलाड़ी उस समय, हर एक फ़ैन सूरज जी आप आप तादाद वहाँ देखोगे फैंस की तो बहुत बड़ी बड़ा हुजूम था, मतलब बहुत बड़ी भीड़ थी उस मैच को देखने के लिए।
जिस तरह से उनकी गेंदबाजी रही है। हाँ।
प्रत्येक खिलाड़ी चाहता था कि मैच जीते, प्रत्येक खिलाड़ी दक्षिण अफ्रीका का चाहता था उस समय कि मैच कैसे न कैसे दक्षिण अफ्रीका जीते और बड़ी आस लगाए बैठे थे सूरज जी वो लोग। लेकिन what a game हुआ वहाँ पे कि उनने पहले रिस्ट्रिक्ट किया ऑस्ट्रेलिया को 157 पे और क्या शानदार बॉलिंग रही थी उनकी, लेकिन बैटिंग भी दक्ष ऑस्ट्रेलिया ने अच्छी की थी सूरज जी, लेकिन क्योंकि फाइनल है और ऑस्ट्रेलिया ने ये कारनामा एक नहीं <clears throat> बहुत बार किया है, उनको मालूम था सूरज जी।
हम्म। बिल्कुल ये छठी बार है उन्होंने वर्ल्ड कप का फाइनल जीता है टी ट्वेंटी।
जी जी जी, उनको ये मालूम था कि
2000 अ, मैं बताना चाहूँगा 2010, 2012, 2014, 2018, 2020 और 2023।
जी।
जी, ये इसमें ये कामयाब रहे हैं। मतलब उनको मालूम था सूरज जी ऐसे लक्ष्य को कैसे इजीली जो है वो बचाया जा सकता है। ऑस्ट्रेलिया ने ये कारनामा हमेशा किया है सूरज जी, उन पे ज़्यादा दबाव था नहीं फाइनल का।
बिल्कुल, पहले यहाँ पे टॉस जीतकर एक दफ़ा फिर मेग लैनिंग ने बल्लेबाजी का फैसला किया और एक सौ यहाँ पे सत्तावन रन बनाए, एक सौ अट्ठावन का लक्ष्य था। और आखिरी ओवर में जिस तरह से शुरुआत यहाँ पर यहाँ पे हुई थी, बेथ मुनी यहाँ पे स्ट्राइक पे थी, पहली गेंद पे छक्का, दूसरी गेंद पे चौका, लेकिन अंत की जो चार गेंदें डाली वो बहुत ही लाजवाब, उसमें से तो दो गेंदों पर दो विकेटें यहाँ पे मिली थी शबनम इस्माइल को।
जी, वाकई मतलब ये कहूँ कि एक तो बहुत ही वंडरफुल स्टार्ट था, लेकिन ये कि ऑस्ट्रेलिया ने उनको सॉरी साउथ अफ्रीका ने उनको जो है वो अपने बॉलिंग से जो है वो कम से कम इतने तक तो रखा सूरज जी की कम से कम वो मैच को निकाल निकाल सकते थे।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो जी, ये रहा तो 157 का जो लक्ष्य चेस करना था तो जी, लेकिन वो आसान नहीं रहा सूरज जी।
158 का, यस। बिल्कुल आसान नहीं रहा, बिल्कुल अच्छी शुरुआत नहीं रही। हालाँकि लॉरा वॉलवाट यहाँ पे एक तरह से यहाँ पे डटी हुई थी। और एक स्टैट्स में बताना, यस यस, आप आप जरा कंप्लीट कीजिए फिर मैं बताता हूँ।
उनका ये थर्ड हाफ़ सेंचुरी है। हम्म। जी, उनका ये जो है वो थर्ड हाफ़ सेंचुरी इस बार उन्होंने स्कोर की। बहुत अच्छा बैटिंग उन्होंने किया था, लेकिन वो फिर जीत के अंजाम तक नहीं ले पाए सूरज जी अपनी टीम को।
यस। हम्म। बिल,
हालाँकि उनकी विकेट पहले ही चली गई थी, शुरुआत में उनको झटका लग गया था और फिर लग नहीं रहा था सूरज जी, मुझे मुझे लग रहा था कि यार बहुत स्लो खेल रही है दक्षिण अफ्रीका,
बिल्कुल।
शायद ये मैच को मतलब मैचअप ना कर पाए ऑस्ट्रेलिया के साथ।
हम्म।
लेकिन फिर एक पार्टनरशिप हुई एकदम बहुत तगड़ी, लारा वोडाल और उनके एक साथी, मैं जरा नाम स्किप कर रहा हूँ, एक तो उनके नाम बहुत वो होते हैं मतलब, तो वो बहुत अच्छा खेली, लेकिन अनफॉर्चुनेटली सूरज जी वो जीत के अंजाम तक नहीं ले पाई।
जी। बिल्कुल, जो कि यहाँ पे उन्होंने करना चाहिए था, बट वंस अगेन कॉन्ग्रेचुलेशंस यहाँ पे ऑस्ट्रेलियन टीम को जिस तरह से उन्होंने छठी बारी खिताब जीता है।
19 रन से। जी, 19 रन से ये टूर्नामेंट ये मैच जीता और ये छठा वर्ल्ड कप और ये तीसरा उनका हैट्रिक था वर्ल्ड कप का, तो ये जीतने में कामयाब रहे, उनको कंग्रेचुलेशन।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
एक यही कहते हैं ऑस्ट्रेलिया एक छत्र राज है सूरज जी अभी ऑस्ट्रेलिया का इस विश्व कप में।
बिल्कुल।
तो आपको पता है जैसे मेंस क्रिकेट में एक समय ऑस्ट्रेलिया का डंका बजता था, लेकिन अभी क्या है कि विमेंस वर्ल्ड कप में, यानी कि जैसे ही मेंस जैसे मेंस क्रिकेट में उनका डंका बजता था, वैसे अब विमेंस क्रिकेट में उनका डंका बज, बजता है अभी आजकल तो।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
बिल्कुल।
तो अच्छा रहा।
तो खैर हमें भी दोस्तों एक बात तो है, हमें भी अभी रिकवर होने में अभी भी हम पूर, पूरी तरह से रिकवर नहीं हुए हैं उस चीज़ से। और ये, ये हम सदमा कहे या फिर क्या कहे हम खुद ही नहीं समझ पा रहे।
<laughs> जी।
रिकवर होने में काफ़ी ज़्यादा समय लगेगा क्योंकि ये हार इतनी ज़्यादा हमें चुभी है मतलब
जी ये बहुत सच में ये टीयर्स बहुत टीयर्स है। मैंने मैं सूरज जी मन अपने आप को संभालने में काफ़ी समय लगाया है मैंने मतलब बहुत मुश्किल एक तो बिल्कुल।
हाँ। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। मैं मुझे अभी भी याद है जब हमने मैच लॉस किया था ना लिटरली मेरे आँखों में आँसू थे मैं आधा घंटा आ, मतलब अकेला बैठा था। मैं सोच रहा था कि ये हुआ कैसे जिस तरह से वो हरमनप्रीत का डिसमिसल था। और काफ़ी देश प्रेमियों की जो धड़कनें हैं मतलब वो थम गई थी दिल टूट गया था हार्ट ब्रेक हो गया था बिल्कुल हमारा।
बिल्कुल बिल्कुल। It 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 was it was really heart breaking moment Suraj ji बहुत डिसहार्टनिंग मोमेंट इट वाज तो ये रहा
yes हम्म। मैं मैंने सोचा मैंने सोचा था आ, मुझे याद है अभी खेम सिंह जी मैंने सोचा था कि अगर India जीतेगी उसी दिन हम वीडियो बनाएँगे लेकिन बस उसका कुछ उल्टा ही हुआ क्योंकि India डिजर्व करता था इस फाइनल मतलब इस वर्ल्ड कप को जीतने के लिए दावेदार था प्रबल दावेदार था बट अनफॉर्चुनेटली एक दफा फिर यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया
उल, उलट हुआ सूरज जी। और इवन मैं थोड़ा दूसरा झटका मुझे ये भी लगा कि यार मैंने सोचा शायद थोड़ा चलो नमक तो छिड़क ही देंगे ऑस्ट्रेलिया पे मतलब दक्षिण अफ्रीका क्या पता इस बार जीत जाए।
यस
मैं पूरी सपोर्ट था उनके भी बट सूरज जी वो भी नहीं हो पाया।
हम्म।
वो दक्षिण अफ्रीका ने भी जो है वो वो भी हार गए तो वो थोड़ा सदमे को थोड़ा और मतलब <laughs> उस पे नमक छिड़ने का छिड़कने का काम कर दिया उसने मतलब।
तो खैर दोस्तों अभी आपको निराश होने की ज़रूरत नहीं विमेंस क्रिकेट मतलब अभी और आप सभी के लिए बाकी है विमेंस प्रीमियर लीग आ रहा है और उसका video हाँ बिल्कुल उसका
जी women's Premier League is coming back Suraj ji. चार मार्च से वो आएगा और बेशक उसका भी वीडियो हम आप लोगों के बीच लाएँगे।
बिल्कुल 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 बनाएँगे उसका वीडियो आज ही आपको मिल जाएगा। हम कोशिश करेंगे जल्द से जल्द उसका वीडियो लाने की और मिलेगा ज़रूर। पूरी टीम का स्क्वाड आपको ऑप्शन का सारा डिटेल्स यहाँ पे मिलेगा और उसके बाद जिस तरह से हमने वर्ल्ड कप को कवर किया है हम विमेंस प्रीमियर लीग को भी कवर करेंगे। आपको एक एक बैटर्स के बारे में फील्डर्स के बारे में बॉलर्स के बारे में बताएँगे। आ, आ, क्या उनकी वीकनेस है क्या उनकी स्ट्रांगनेस है सारी चीज़ों पर हम बात करेंगे। और बस वीडियो तो काफ़ी लंबा हो चुका है तो इंतज़ार कीजिए अभी विमेंस प्रीमियर लीग के वीडियो का हम बहुत जल्द आप सभी के लिए लाएँगे। और हाँ आखिरी अभी हम विमेंस प्रीमियर लीग की बात कर ही रहे हैं तो हम बता देते हैं विमेंस प्रीमियर लीग अगर आप देखना चाहे तो स्टार स्पोर्ट्स और जियो सिनेमा पर देख सकते हैं बिल्कुल फ्री में। और जो रेडियो सुनना पसंद करते हैं उनके लिए मैं बता दूँ BBC five light sports extra और टॉक वन पॉइंट थ्री इस चैनलों पर आप आखिरी का हाल सुन सकते हैं।
जी बिल्कुल बहुत अच्छी जानकारी आपने दी है सूरज जी। तो इसी के साथ हम भी अब इजाज़त चाहेंगे।
बिल्कुल। हाँ आपसे विदा लेते हैं और सब्सक्राइब करते रहिए चैनल को और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो आप सभी के लिए आते रहेंगे।
जी अपना प्यार बनाए सब्सक्राइब शेयर लाइक करके बिल्कुल।
शुक्रिया।
शुक्रिया सर शुक्रिया।